गले में बम लटका कर विधायक आरके दोगने ने किया प्रदर्शन, हादसे को बताया मिली भगत का नतीजा हर्दा हादसे पर कांग्रेस विधायक आरके दोगने सुर्खियों में आ गए हैं। दरसल विधायक आर के दोग ने अबमो की माला पहन कर विधान सभा पहुँच गए इसके बाद उन्होंने गांधी प्रतिमा के समक्ष धरना दिया इस मौके पर उन्होंने कहा कि चार लाख रुपए के मुआवजे और कलेक्टर अव एसपी को हटाने से कुछ नहीं होगा थाने के पास में फेक्री चल रही थी और में रोट पर चल रही थी इसलिए यह सफीशेट नहीं ट्रांसफर करना कोई सालुसन नहीं होता है कारवाई करें कि लोगों की जान गई है लोगों मारे गए हैं, लोगों के साथ अत्याचार हुआ है, लोगों का मकान पूरे खतम हो गए है, जीवन खतम हो गया, कोई के पिताजी चले गया, किसी के लड़का चला गया, कोई बुड़ी मा बची है, तो इस सब को मौजा प्रापर मिलना चाहिए, चार लाक में होगा क लोगों का जीवन नहीं निकल पाएगा, लेकिन आपकी बात पर कहा जाए कि आप जो मौजे की बात करें, क्या मौजे से मामला सलट जाएगा, या फिर यूं कहें कि आपने भी तो पहले से नहीं उठाया इस मामले को, आप तो बिपक्ष में थे, अभी आप बर्कमान में बिदायक बने हैं, लेकिन सरकार कह रही है कि कॉंग लेस यानि जो बिपक्ष है, इस पर राजनीती कर रहा है, देखें राजनीती तो हमने नहीं कि राजनीती तो कमल पटेल ने शुरू की, हमने तो किसी पर आरोप भी लगा था, राजनीती तो कल कमल पटेल ने आरोप ल लाता है अपनी बच्चत के लिए हम लोग को आरोप लगाया आज इसलिए हम को इसा करना पड़ा आज इस तक नहीं है बिल्कुल हम लोग लड़ेंगे ने आरोप लगाया था बीजेपी के कुछ मंत्री और कुछ बड़े नेताओं का सरक्षन हैं उतमें पैसा भी उनका लग सराब भिक रहे हैं इस तरह की पूरी गतिविदिया हो रही है और दो मेने समय बिदायक बनाओं तब से मैं चिला रहा हूं मैंने गांदी जी के सामने धरना भी दिया हुआ सब चीजे करना है इसके बाद भी जूनी रेंग रही थी और यह तनी बड़ी घटना हो गई है इ आरू भी खुली और यह घटना यह फेक्टरी खुली चल रही थी देखनों यह घटना हो गई आपके सामने